बहुत बहुत स्वागत है सभी का आपके अपने ही चैनल Anita Shiksha पे। वैसे तो हम इस चैनल पर हमेशा अंग्रेज़ी के बारे में बात करते हैं, इंग्लिश की पढ़ाई करते हैं, ग्रामर की बात करते हैं, लेकिन आप लोगों की डिमांड थी कि मैम हमारे को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर के मॉडल पेपर्स जो उच्च माध्यमिक परीक्षा 2022 के आए हुए हैं, अन्य विषयों के भी कृपया आप उपलब्ध करवाएँ। तो इसलिए आप लोगों को मैं शेयर कर रही हूँ, आप इनको स्क्रीनशॉट लेके और इनसे तैयारी कर सकते हैं। ये देखिए जिस तरह से हिंदी का पेपर आपको सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, दो घंटे पैंतालीस मिनट का समय दिया हुआ है और पूर्णांक हैं आपके अस्सी नंबर। यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। मैं बहुत धीरे धीरे स्लाइड को ऊपर कर रही हूँ ताकि आप लोग चाहें तो रोक के इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के बाद में आप नीचे देखिए, यहाँ से आपका पेपर स्टार्ट हो जाता है। खंड अ, बहुविकल्पी प्रश्न, इस तरह से आपका ये गद्यांश है और उसमें से प्रश्न पूछे गए हैं। इनको एक बार मैं थोड़ा सा हर जगह थोड़ा रुक के आपको आगे दिखाऊंगी, तो आप लोग देख लीजिए। उसके बाद में यहाँ पर दोबारा से अपठित गद्यांश आप ध्यान से देखिए, ये गद्यांश दिया हुआ है और इस गद्यांश को पढ़ के आपको उत्तर करने होंगे। यहाँ से ये पूरा, हाँ एक बार में अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद में आपके ये क्वेश्चन आंसर्स हैं जो आपको इसमें से करने हैं। आप आगे देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब थोड़ा सा मैं इसको बड़ा करके आपको शो कर देती हूँ। हिंदी मेरा एक्चुअली विषय नहीं है, मैं सिर्फ आपको पेपर शेयर कर रही हूँ बारहवीं कक्षा के, तो आप लोग यहाँ से पढ़ लीजिएगा आप किस तरह के क्वेश्चंस आए हुए हैं। खंड ब, ये निम्नलिखित लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं जो उत्तर जो है आपको लगभग चालीस शब्दों में देना है। उसके बाद में खंड स शुरू हो जाता है, ढाई सौ शब्दों में इनके उत्तर देने होते हैं। देख लिए तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। और खंड द सत्रहवां प्रश्न, अठारह, उन्नीस, बीस, ये बीस प्रश्न दिए हुए हैं आपके। उसके बाद में आपका यहाँ से इंग्लिश का पेपर स्टार्ट हो जाता है। ये पेपर आपको मैं ऑलरेडी शेयर कर चुके हूँ, आंसर्स इसके आप वहाँ से देख सकते हैं Anita Shiksha चैनल पे। इंग्लिश के सारे जितने भी मॉडल पेपर्स हैं उन सब के आंसर्स ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं। तो देखिए सेक्शन ए है ये, आपको अगर पूरा वीडियो डिटेल में देखना है तो आप Anita Shiksha पे जाके देख सकते हैं। उसके बाद सेक्शन बी, यहाँ पे भी पैसेज है, ये इस पैसेज के क्वेश्चंस हैं। सी, यहाँ पर देखिए सेक्शन डी, और टोटल आपके 25 क्वेश्चंस हैं इसके अंदर इंग्लिश में। उसके बाद में आगे देखिए ये पूरा मार्किंग स्कीम दिया हुआ है, किस तरह से पेपर आने वाला है, ये उसका ब्लूप्रिंट है। ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर के द्वारा जारी किया हुआ है। कंप्यूटर विज्ञान का देख लीजिए आप, प्रश्न पत्र की योजना किस हिसाब से है। ये ब्लूप्रिंट है कंप्यूटर विज्ञान का। उसके बाद में कंप्यूटर साइंस कक्षा 12, यहाँ से आपका पेपर स्टार्ट हो जाता है। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं यहाँ से। बहुत धीरे धीरे मैं स्लाइड को ऊपर कर रही हूँ ताकि आप लोग अगर रोक के पढ़ना चाहें या क्वेश्चंस नोट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। Fill in the blanks second question में, थर्ड क्वेश्चन में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Section B, section C and section D. अब यहाँ पे आपका ये पेपर कंप्लीट हो गया है। उसके बाद में प्रश्न पत्र की योजना दी हुई है, इसको भी इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस में यहाँ से आप देख सकते हैं। अर्थशास्त्र विषय का पेपर है ये। थोड़ा सा स्टार्टिंग से थोड़ा सा मैं इसको बड़ा करके दिखा देती हूँ आपको। यहाँ से स्टार्ट है अर्थशास्त्र का paper. Section B, section C, section D. फिर ये प्रश्न पत्र की योजना है अर्थशास्त्र की, किस तरह से मार्किंग स्कीम होने वाली है वो आप देख लीजिए। अंक भार यहाँ पे दिया हुआ है पूरा। फिर ये इसका ब्लूप्रिंट है, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न पत्र की राजनीतिक विज्ञान विषय शुरू हो गया है। अब ये राजनीतिक विज्ञान का पेपर यहाँ से स्टार्ट हो गया है आपका ट्वेल्थ का, वो भी आप देख लीजिए।
संस्कृत साहित्यम, यहाँ से स्टार्ट देखिए। आप आराम से वीडियो को रोक के पूरा पढ़ सकते हैं और इन क्वेश्चंस को नोट कर सकते हैं, मार्क कर सकते हैं अपनी बुक में और इनको बाद में तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के द्वारा जारी किया गया है तो आपको कोई भी क्वेश्चन चांसेस हैं कि इस पेपर में से आ सकते हैं, आपके एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, तो आप ध्यान से पढ़िएगा। ये देखिए हिस्ट्री यहाँ पे स्टार्ट हो गया है, इतिहास, इतिहास का पेपर यहाँ से खंड अ से देखिए, खंड अ से प्रश्न दो, प्रश्न तीन, खंड ब, खंड स, फिर भूगोल प्रश्न पत्र की योजना यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। फिर ये ब्लूप्रिंट है आपके सामने, ये भूगोल, बहुविकल्पीय प्रश्न, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखिए, सेक्शन सी, सेक्शन डी, ये गणित का ब्लूप्रिंट है। मैथ्स का पेपर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, मॉडल पेपर मैथ्स का।
संगीत गायन प्रश्न पत्र की योजना, ब्लूप्रिंट। बारहवीं कक्षा में सभी बच्चों के विषय अलग अलग होते हैं, उसके अनुसार आप अपना जो भी पेपर हो आप देख सकते हैं। म्यूज़िक, मेलोडी इंस्ट्रूमेंट, सितार, सरोद, वायलन, दिलरुबा, इसराज, फ्लूट एंड गिटार, उसका प्रश्न पत्र देखिए आप। चित्रकला की प्रश्न पत्र की योजना, ब्लूप्रिंट और नीचे मॉडल प्रश्न पत्र। उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए है ये, 2022 के लिए जारी किया गया है। अब ये गृह विज्ञान प्रश्न पत्र की योजना यहाँ से शुरू हो रही है, कक्षा 12 की। पहले multiple choice question section A में, सेक्शन बी लघुत्तरात्मक प्रश्न, सेक्शन सी दीर्घ उत्तरीय, फिर प्रश्न पत्र की योजना मनोविज्ञान विषय की, उसका ब्लूप्रिंट, मनोविज्ञान कक्षा 12, यहाँ से पेपर स्टार्ट हो जाता है आपका। अब यहाँ से इंग्लिश लिटरेचर की ये ब्लूप्रिंट है इंग्लिश लिटरेचर का, यहाँ से पेपर स्टार्ट हो जाता है।
ये ब्लूप्रिंट, हिंदी साहित्य, यहाँ से प्रश्न उत्तर शुरू हो गए हैं। अब ये उर्दू साहित्य का ब्लूप्रिंट है। उर्दू का पेपर यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। Section B, section C, section D. फिर ये प्रश्न पत्र की योजना आपको सिंधी साहित्य विषय की, ये उसका ब्लूप्रिंट है। यहाँ से पेपर स्टार्ट है। बच्चों, जब आप इस वीडियो को देखें तो आप अपने संबंधित विषय को ही देख लीजिएगा और उसको नोट कर लीजिएगा, ताकि आपका बहुत ज़्यादा समय ख़राब नहीं हो, क्योंकि बहुत सारे विषय हैं इसमें। गुजराती साहित्य पत्र की योजना, ब्लूप्रिंट, और यहाँ से पेपर स्टार्ट हो गया है। पंजाबी साहित्य, राजस्थानी साहित्य, यहाँ से पेपर है स्टार्ट। समाजशास्त्र का पत्र अब शुरू हो रहा है यहाँ से। ये ब्लूप्रिंट है समाजशास्त्र का। अब ये प्रश्न उत्तर है यहाँ से। लेखाशास्त्र पत्र की योजना, ब्लूप्रिंट देख लीजिए, उसके बाद में पेपर देख लीजिए लेखा शास्त्र का। ये मॉडल पेपर है, इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से प्रश्न आने वाले हैं और कैसे आपको उनकी तैयारी करनी है एग्ज़ाम की, बोर्ड परीक्षा की। व्यवसाय अध्ययन का यहाँ पे प्रश्न पत्र की योजना, उसके बाद में ये ब्लूप्रिंट है व्यवसाय अध्ययन का। फिर यहाँ से पेपर स्टार्ट हो गया। भौतिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट, भौतिक विज्ञान का यहाँ से प्रश्न पत्र की योजना शुरू हो गई है, भौतिक विज्ञान। फिर ये उसका ब्लूप्रिंट है, यहाँ से प्रश्न पत्र शुरू हो गया है भौतिक विज्ञान का आपका। यहाँ से रसायन विज्ञान प्रश्न पत्र की योजना शुरू हो गई है। ये ब्लूप्रिंट है रसायन विज्ञान का, यहाँ से आप पूरा ब्लूप्रिंट समझ सकते हैं। फिर अब ये रसायन विज्ञान का प्रश्न पत्र आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। जीव विज्ञान प्रश्न पत्र की योजना देखिए, अब यहाँ से स्टार्ट हो जाती है जीव विज्ञान। ये जीव विज्ञान का ब्लूप्रिंट है जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। तो बच्चों I hope आपको तो बच्चों आई होप आपको ये मॉडल पेपर सारे समझ में आ गए होंगे, और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो भी आपको Anita Shiksha के टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध है, आप वहाँ से ले सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को, जिनको अभी तक कोई आइडिया नहीं है कि किस तरह से बोर्ड की परीक्षा में उनके प्रश्न पत्र आने वाला है। चलिए चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। इंग्लिश आप सब लोगों की कॉमन होती है तो इंग्लिश की क्लासेस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। Anita Shiksha पे सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ाए हुए हैं। लाइव क्लासेस भी अब जनवरी से वापस स्टार्ट हो जाएंगी बोर्ड के एग्जाम की तैयारी के लिए। एक महीने में पूरा कोर्स कंप्लीट कराऊंगी मैं, आप वो लोग भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you, have a nice day.